ओम शान्ति बेहत के रुखानी नशे में रहने वाले खुश नशीब आत्मा आदनिय राजयोगी ब्राता डक्टर सचिन भाईजी हम सब के बीच में हैं हम एक हाथ हिलाते हुए आपका स्वागत करते हैं सतकार करते हैं अभिनंदन करते हैं वर्ष 2003 में आप बाबा के बच्चे बने रुखानी बच्चे डाइमंड हॉल में आपका अलोकिक जन्म हुआ और उसके बाद आप बाबा के ज्यान की गहराई में उतरना आरंभ कर दिया उससे पहले वर्ष 2002 में आपने MBBS पास किया और फिर ग्यान मिला और उसके बाद लोकिक अलोकिक दोनों स्टडिस में आगे बढ़ते रहें MD किया, काफी फेलोशिप प्रोग्राम्स किये, डिप्लोमास किये, कई सारे मेडिकल फिल्ड के कोर्सेस किये और इतना ही नहीं, बॉम्बे में जो हमारा B.S.E.S. हॉस्पिटल है वहाँ जॉब भी की और जो फेमस हिंदुजा हॉस्पिटल है, वहाँ पर भी काम किया और फिर सारे अनुभवों को इखठा करके आप 10, 10, 10 को अर्था 10 अक्टूबर 2010 को माउन्ट अबु में आकर ग्लोबल हॉस्पिटल को जॉइन किया वर्तमान में वहाँ आप हेड अप देपार्टमेंट आप मेडिसिन है, कंसल्टन्ट फिजीशियन है और इंटेंसिविस्ट है और यहां बाबा के घर में मदुबन के पुरशार्थी ग्रूप के साथ बैठ कर बाबा के ज्यान पर मनन चिंतन करते हैं जिसका लाब सर्वकों मिलता है तो आज हम सब का सोभाग्य है जिनकी क्लासेज को आप टेकनोलोजी के माध्यम से सुनते हैं आज रूबरू बैठ कर सुनेंगे और आज का बहुत सुन्दर विशे है शुभस्य शेगरम तो सुनते हैं ब्राताजी से आदनिया ब्राताजी ओम शांते किसी सुनसान रगिस्तान में जहां पर दूर दूर तक कोई मनुश्य, कोई जानवर दिखाई नहीं देता था ऐसे एक वीरान रगिस्तान में एक व्यक्ती बटक गया तेज धूप थी प्यास बहुत ज़्यादा उसे लग गई परंदू कहीं पर भी पानी नहीं था वो यहां वहां देखने लगा धूर ने लगा पर दूर दूर तक केवल रेत ही रेत और तबते सूरज की गर्मी अचानक चलते चलते उसे एक हैंड पंप दिखाई देता है वो भाग कर वहां जाता है परंदू उसमें पानी नहीं होता है परंदू वहां एक चिठी टंगी होती है वो उस चिठी को निकालता है और पढ़ता है उसमें लिखा होता है कि यदि तुम चाहते हो कि तुम्हें पानी मिले तो एक काम करना पड़ेगा सामने जो सफेद पत्थर है उस पत्थर के नीचे एक पानी की बोटल है वो ले लो परंदू उसे पीना मत उस पानी की बोटल को इस हैंड पम्प में डालो उस पानी को उसके बाद यह हैंड पम्प चालू हो जाएगा और उसके बाद तुम्हें जितना पानी चाहिए तुम पी लेना पर याद रखना वो जो बोटल है जो सफेद पत्थर के नीचे है उसमें से मत पीना उसका पानी इस हैंड पंप में डाल देना और फिर जब तुम्हारा पी कर हो गया तो वापस उस बॉटल को भर कर उसी सफेद पत्थर के नीचे रख देना और उसमें लिखा होता है तारीक लगबग 20 वर्ष पूर्वकी उसके सामने प्रश्ण है क्या करूँ क्योंकि प्यास तो बहुत ज़्यादा है परंदू वो जाता है सफेद पत्थर को देखता है उसके नीचे देखता है तो वास्तों में वहाँ एक बॉटल है और जिसमें पानी भरा है और वो पानी परियाब्त है उसकी प्यास बुझा लेने के लिए परंदू चिट्थी में लिखा था कि वो पानी इसमें डाल देना क्योंकि तुम्हारे पहले जो आए उन्होंने ऐसा ही किया परंदू हो सकता है ये मजाख हो सोचने लगता है हो सकता है ये किसी व्यक्ती ने लिखा है वो कहां से सत्य हो सकता है और ये भी हो सकता है कि ये तो लिखा है बीस वर्ष पूर्व तो मैं क्या करूँ पानी मेरे पास है पानी मेरे सामने है इससे मेरी प्यास मिट सकती है तो क्या मैं डालू और क्या भरोसा पानी उस हैंड़ पप में डालने के बाद वो चालू होगा भी नहीं इसका भी कोई भरोसा नहीं है क्योंकि इतने वर्ष बीद चुके है वो हैंड़ पम तो खराब पड़ा हुआ है प्रश्णों से मन गिर गया क्या करूं, क्या करूं, क्या करूं उसने फिर से पत्र पड़ा और पत्र में लिखाता मुझ पर विश्वास करो कपते हुए हाथ से वो बोटल लेता है वो सोचता है पी लू परंदू फिर उसी पत्र को देखता है क्योंकि मेरे पहले भी कई आए और उन्हें ऐसा ही किया पिया नहीं पर वो है कहां पता नहीं पानी प्यू या पानी उसमें डालो सोचता है और कपकपाते हाथों से वो पानी उस हैंड पंप में डाल देता है और फिर पानी आ जाता है और वो पीता है और बॉटल भर देता है और फिर उसी पत्थर के नीचे रखकर आगे निकल जाता है यह यात्रा अध्यात्मिक राही की यात्रा है कई इस मार्ग से निकल चुके है उन्होंने पाया परंदू भविष्य अज्यात है दे फ्यूचर इस अन्नोन पाणी पीलू या डालू आगे बढ़ू क्या करू परंदू हाँ एक विश्वास है अज्यात में छलांग ही समर्पन है जंप इंटू अन्नोन सारे भ्यों के साथ कूच जाना बस एक विश्वास है एक निश्चे है एक फेथ है कि मार्ग यही है और कोई मार्ग है ही नहीं परंदू दिखाई कुछ भी नहीं दे रहा है अंधेरा सा है परंदू पता है यही सत्य है और कई मेरे पहले इसी मार्ग पर चले है दादियों को कोई खबर नहीं थी आगे क्या होने वाला है कुछ भी पता नहीं था परंदू कूत गह इसी को सरेंडर कहा जाता है नो बैक अप नो सेक्यूरिटी कोई सुरक्षा नहीं उस व्यक्ति को कुछ भी नहीं पता था उसने देखा भी नहीं था उन लोगों को जो लोग उस रिगिस्तान से गुजरे उसके पहले परंदू उसे विश्वास हो गया उन शब्दों पर उन वाक्यों पर सभी चीज़े हमने की हो ऐसा जरूरी नहीं है और जीवन में हमें वो सारी चीज़े करनी होगी जो हमने कभी भी नहीं की जो अग्यात है अन्नोन है पर यही स्पिरिच्च्वल जर्नी है कूट जाना छलांग लगा देना इस विश्वास के साथ कि परमात्मा साथ है लास संडे की मुली पहली बार आने वालों से मुलाकात बाब का वर्दानी हाथ सिर पर है यही सबसे बड़ी क्या है सेक्यूरिटी और कोई मनुश्य साथ नहीं और कोई व्यक्ती साथ ही नहीं सपोर्ट नहीं आधार नहीं बस एक विश्वास कि परमात्मवर्दानी हस्त सिर पर है और उसके यह वाक्य है और उसके वाक्यों पर मैं चल रहा हूँ आगे कुछ भी दिखाई नहीं देता है दपात इस अन्नोन एंडाक अंदेरा है घटा टोप अंधकार परंदु विश्वास है इसी मार्क से निकल कर प्रकाश होगा इसलिए आगे आगे और आगे और आगे और आगे और आगे बढ़ते जाना है भै है डर है उस डर के साथ बढ़ते जाना है फियरलेस निर्भै अर्थात संपूर्न भै से मुक्ति नहीं है निर्भै की परिभाशा क्या है अभै की परिभाशा क्या है फियरलेस अर्थात सारे भैों के साथ साहस का प्रदर्शन क्योंकि हम ऐसे हरे को कोई न कोई भै तो है जो पहले कभी किया ही नहीं और हमसे कहा जाया कि ये करो कभी माइक के सामने बोला ही नहीं और हमसे कहा जाया कि भाशन करके आओ कभी प्रदर्शनी समझा ही नहीं और हमसे कहा जाए करो कोई भी संपूर्ण बन कर परमधाम से उत्रा नहीं है जिसने जो सीखा है वो कैसे सीखा है हिम्मत से मेहनत से अभ्यास से रस्रियावत जात है सिल पर परत निशान निरंतर उद्यम constant practice मन को कैसे वश्म करू चंचलम मना कृष्ण हे गोविन बताओ क्या करू भगवान का उत्तर है अभ्यासे न तु कौन थे वैरागे न चगोई थे अभ्यास से और वैराग से इस मन को वश्म कर सतत अभ्यास निरंतर अभ्यास जो आता नहीं जो कभी किया नहीं वो करना साहस का प्रदर्शन हमारे मन में जो भै है वही mental blocks है जो हमें आगे नहीं बढ़ने दे रहे है सभी भटी में आए है और भटी का लक्ष रखेंगे जो मन में blockages है उनको खतम करना अंतरमन में गाठे बांदी हुई है उन गाठों को खोलना और गाठों को कैसे खोला जाता है जिस विधी से गाठ बांदी थी बस उसी विधी से उसे खोलना है क्यों किसी व्यक्ति के प्रती इतना गहरा द्वेश है क्यों किसी के प्रति इतनी गेहरी आ सकती है क्यों किसी के प्रति काम का भाव है क्यों अब तक ब्रह्मचर्य स्थिर नहीं हो रहा है क्यों मन में हलचल है क्यों योग में बैठते हु 10 मिनिट, 15 मिनिट or आदे घंटे के बाद ही उठना पड़ता है कौन उठाता है योग से हमारी बेचेनी है हमें उठाता है उठाती है और कोई नहीं कोई काम करना नहीं है फिर भी थोड़े दिर बैठने के बाद उठने की इच्छा होती है क्यों चित बेचेन है हलचल है क्योंकि अचेतन अचेतन मन में भीतर, बहुत सी गाठे तो यहाँ आए है और यहाँ आने का लक्ष केवल और केवल क्लासे सुनना मुर्ली सुनना चारधाम की यातरा करना नहीं है बहुत गहरा है बहुत डीप जो हर भटी से हम कहते है तीन नियम सब करी रहे होंगे पालन, फिर भी जो नहीं कर रहे है वो चालू करो पहला मोबाइल स्विच्ट आफ बंद संपर्क संसार से कट आफ कम से कम तीन तीनों के लिए क्योंकि बहुत डीप और गहरा ओप्रेशन करना है बहुत गहरी साधना है और जो कंभीर सादक है सादक के रूप में रहना है तीन दिनों के लिए भूल जाओ मैं कौन हूँ अधर बाब हूँ, भाई हूँ, बहन हूँ मा हूँ, टीचर हूँ सारे प्रोफेशन सब उभादियों को एक तरफ और यहाँ छोटा सा बच्चा बन जो तीन दिनों के लिए जिसे कुछ भी पता नहीं है अभी अभी जनम लिया है नवजात शिशू हर चीज को आश्चर की भाती जो देखता है ओहो, क्या है यह curiosity है inquisitiveness सीखना है उसको जो सेवाय की है, सब एक तरफ जो धारनाय है, जो कुछ है सारा ज्यान एक तरफ और एक अज्यात शिशू जैसा कि मुझे भी सिखना है वर्स्ट रूल सेकंड रूल आपस में बातचीत बंद मौन जितना बोलते रहेंगे भायों मुकता रहेगी और तपस्या बातचीत करते हुए नहीं हो सकती तीसरा इस केंपस के अंदर ही रहना है लॉक्डाउन स्पिरिच्चुल कॉरंटीन जन जन के रोगी है बिमारिया विकारों की बहुत गहरी है भीतर जाना है केंपस से बाहर कहीं नहीं क्योंकि जहां आखे जाती है वाँ मन जाता है जहां आखे जाती है वाँ उर्जा बहती है और जितना हो सके चलते समय डाउन कास्ट आईज आखे नीचे इसको देखूं उसको देखूं ये देखूं वो देखूं और कुमार विशेश यहां से जाने के बाद भी एक अभ्यास पका करके चलना है डाउन कास्ट आईज आखे नीचे जहां आखे जाएगी वहाँ उर्जा भागेगी जहां उर्जा जाएगी वहाँ रस उत्पन्न होंगे और बहाई रसों की तरफ आकरशन होगा तो शरीर में जो रस है वो शरीर से बाहर निकलेगा ब्रह्मचरिया अर्थात conservation of energy सारे रसों को भीतर ही रोक लेना और ये काम शुभस्य शिक्रम करना है अशुभस्य कालहरणम रावन कुमारा है राम ने रावन नीचे पड़ा हुआ है श्री राम लक्ष्मन से कहते है ये लक्ष्मन जाओ उस रावन से कुछ सीखो वो बहुत बड़ा ग्यानी है और बहुत बड़ा पंडित है लक्ष्मन जाता है रावन के सिर के पास खड़ा हो जाता है पर रावन कुछ भी नहीं बोलता है वापस आता है श्री राम कहते है गुरू के पास जाते हो तो सिर पर नहीं सिर के पास नहीं कहां खड़ा होना है चरणों में लक्षमन फिर जाता है और कहता है कि मुझे कुछ शिक्षा दो रावन कहता है मेरी प्रथम शिक्षा यही है शुभश्य शीक्रम जब जब मन में शुभ संकल पाए जब-जब मन में स्रेष्ट संकल पाए जब-जब मन में शुब प्लैनिंग उत्पन हो उसका आचरन तुरंद करना है मैं नहीं कर पाया मैं नहीं पहचान पाया मैं ने वेरभाव रखा अशुबस्च काल हरनम नहीं तो वो परिस्तिती अफिर नहीं आएगी वो अवसर फिर नहीं आएगा अवसर अब है अपॉर्चुनिटी इस नाओ टाइम इस नाओ फिर से ऐसा मौका नहीं मिलेगा इतने बड़ी संक्या में सारे एकत्र आये है मदुबन में भटी के लिए इसके बाद भी शायद आएंगे पर अकेले आएंगे किसी ग्रूप के साथ आएंगे छोटे ग्रूप के साथ आएंगे थोड़ा समय पांड़भून में रहे के चले जाएंगे यहां रहने का अवसर मिलना इस पवित्र भूमी में रहने का उसर मिलना, इस तपो भूमी में, तपस्या भूमी में, कर्म भूमी कर्मा तीत भूमी, मधूर भूमी में रहने का उसर अब मिला है ना कोई ये कह सकता है कि हम अगली बार फिर मधू बनाएंगे ग्यारेंटी के साथ जीवनी अनित्य है युदिष्टिर से भिकारी भीक मांगने आता है, युदिष्टिर कहता है आज नेक कल आओ, मैं ठक गया हूँ टाइम हो गया है भीम हसने लगता है जोर जोर से युदिष्टिर पूछता है तुम हसते क्यों हो वो कहता है मुझे बहुत खुशी है मुझे ढोल नगाडे बजा बजा के सब को सुनाना है कहना है कि मेरे जो भाईया है वो कल सुबह तक भी जिन्दा रहने वाले इसकी इनको गैरिंटी है एक पल का भरोसा नहीं है यहां पर एक पल का भरोसा नहीं है हज़ार उपिशेंट्स को हमने देखा है जिनको कभी कोई बिमारिया थी नहीं, ठीक थे मिलके गए घर गए, सो गए उठे ही नहीं कितनी पार ऐसा हुआ है गुजरात से माताओं के भटी का गुरूप आया था कभी वो माता आयी शांतिस्तम पर बैठी शाम को पहुचे पाच बजे नहादो कर शांतिस्तम पर बैठी कमरे में गई अचानक से बेहोशी हॉस्पिटल आने तक ब्रॉट डेड जा चुकी थी शांतिस्तम पर वहीं पर जैसे उसने शरीर छोड़ दिया आसपासी वहीं जीवन कितना अनित्य और नश्वर है इसलिए जो जो करना है वो अब करना है नाओ और करना बहुत सारा है और करना बहुत कुछ बाकी है जो कहा कि गाठ गाठे है ग्रिना की द्वेश की नफरत की बदले की संबंदों में कड़वा हट है क्या किया जाए वो उस डीप माइंड तक पहुचने के लिए सब कॉंशियस माइंड तक पहुचना है तो उसकी विधिये कॉंशियस माइंड को शांत कर दो भायय मन को शांत, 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 शांत जितना भायय मन शांत होगा उतना अंदर पोहँच सकेंगे नहीं तो लोग यहां आते है भटिया करते है बाते करते करते भटिया चलती है भटिय अर्थात तपना यहाँ तपने के लिए आये है मौच, मस्ती, एंजॉयमेंट के लिए नहीं हाँ, रुहानी मौच भी है परंतु केवल वही नहीं रहे नहीं तो यहां से जाने के बाद क्या याद रहेगा हम भट्टी के लिए गए थे बहुत अच्छी भट्टी हुई, बहुत अच्छी क्लासेस हुई बहुत अच्छा भोजन था चारधाम की यात्रा है की, योग बहुत अच्छा लगाया और, और कुछ नहीं वापस आ गए संसकार जो था, जैसा था, वैसे के वैसे ही है, उपर उपर थोड़ी बहुत सफाई की है, विकारों की थोड़ी बहुत, किसी क्लास में एक हाथ कोई गहरी पॉइंट मिल गई उस पॉइंट ने, जो मन में एक हाथ छोटी सी गाट थी, वो खुल गई पर यहां से जाने के बाद, इस भटी का असर दस दिन, पंदरा दिन, एक मास बाद में जो थे, और एक मास के बाद कोई पूछे, कैसी थी भटी तो क्या कहेंगे बहुत अच्छी क्या पाया कुछ नहीं मनुरंजन, एंटर्टेन्मेंट बस तो काम यदि गहरा है, तो साधना भी गहरी होनी चाहिए जितना गहरा मौन होगा उतनी गहरी तबस्या होगी तो रावन लक्षमन से कहता है कि मैं पैचान ही नहीं सका लेट हो गया I am late यही मेरी शिक्षा है तुमको तो अगले एक दो दिनों में इस भटी में इसकी लिस्ट निकालो कि मुझे क्या करना था और जो मैंने अब तक किया नहीं हर एक जो पावा के पास आया इस उमंग से आया था कि मुझे महान तपस्वी बनना है महान योगी बनना है पर पता नहीं ब्राह्मन परिवार में आगे बढ़ते बढ़ते सेवाओ के मार्ग में आगे बढ़ते बढ़ते सेवाओ के जंगल में ऐसे खो गए कि साधना ही खो गई अब केवल सेवा है which is the fourth subject first subject, second subject, third subject ये रह गया और कहा तक रह गया अमरित वेला उठना, बाबा को good morning करना और थोड़ा सा कुछ बोलना मुर्ली क्लास में जाना और थोड़े बहुत points लिखना, diary close kitchen में सेवा guests का course hospitality यहाँ वाँ प्रवचन, भाशन घर के काम job that's it changes तो कुछ भी नहीं आए पुर्शार्थ की एक ही परिवाशा है तीब्र पुर्शार्थ अर्थात परिवर्थन personality change चाहे जो करना है करो but result यह होनी चाहिए अगर वो नहीं है तो something is wrong तो इस सुभश्य श्री गरम के चाहर सिद्धान्त है और साथ विदिया है टालना नहीं जो करना है वो अभी कल नहीं पहला think सोचना कौन सी बात मुझे करनी बाकी है यह सोचना जो की नहीं है वो करना है अमरित वेला ठीक नहीं हो रहा है क्यों नहीं हो रहा है think पहले तो topic चूज करो कौन सी बाते करनी बाकी है कोई कला है कोई skill है कोई धारना है ब्रह्मचर्य सब कुछ कर लिया परन्तु फिर भी बार बार तूटते रहता है दो दिन पहले साकार मुरली थी जिसका ब्रह्मचर्य भंग होता है उसको धारना हो नहीं सकती और ब्रह्मचर्य केवल कामविकार से मुक्ती नहीं है और ब्रह्मचर्य केवल इंद्रियों का सहीय भी नहीं है ब्रह्मचर्य की बहुत उची परिभाशा है समता purity अर्थात equanimity जीवन की हर परिस्तिती में समान स्थिर रहना अर्थात purity कोई अपमान करे कोई समान करे, स्थिर बहुत स्थिती हो, कुछ भी नहो लोग recognize ही नहीं करें हमारी सिवाओ को हमने इतना सारा सिवा की और लोग ये कहें कि तुम कुछ भी नहीं करते फिर कैसे रहे non recognition हम सब कुछ करें और उसके बाद भी आरोप लगाए कि तुम आलसी हो फिर चेहरा change हो जाता है जब कलंक लगते हैं तब क्रोध आता है अर्थात समता है ही नहीं सित्व प्रग्य योगी अर्थात स्थिर वो purity की परिभाशा है सर्वोच्य पवित्रता अगर ये स्थिती अभी नहीं आई है तो कितना काम करना बागी है तो सबसे पहली स्टेप है think सोचो कौन सी बात है जो अभी तक की नहीं है जो करनी है health बार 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 बीमारी पढ़ते रहते बिमार पढ़ते रहते और दवईया खाते रहते डॉक्टर शॉपिंग ये डॉक्टर उसकी खाली वो ठीक नहीं अभी दूसरा फिर तीसरा फिर चाव था फिर पाचवा कोई भी डॉक्टर ठीक नहीं है इतना बुखार हमको रहता है वो थर्मामेटर में नहीं आता है अंदर से रहता है किसी को हमारी कदर ही नहीं दुखी है अरथात हेल्थ को समझा नहीं है हेल्थ को समझ लेना बहुत बड़ी बात है जिसने हेल्थ को नहीं समझा स्वास्त को नहीं समझा spirituality फेल है वहाँ पर spirituality के लिए स्वास्त चाहिए रोज कुछ-कुछ हो रहा है किसी न किसी कारण से अमरित विला मिस होता है किसी न किसी कारण से ज्यान चिंतन मिस हो जाता है इसलिए भरतमान समय अब भी जो समय चालू है अपने आपको healthy रखना यह हर ब्राम्भन की अपनी जिम्मेदारी है अव्यक्त महवाक्या inverted कॉमा जो बच्चे बार बार बिमार पढ़ते है बाप दादा उन्हें ग्यानी और योगी तो आत्मा नहीं कहते body management is kingdom management जिसने body को manage करना सिख लिया वो राज्य को भी manage करना सिखेगा जिसने भोजन, भूख, प्यास भूख, प्यास और निद्रा और शरीर इनको जीता वो रियल योगी है जगदिश भाई की उधारन में है कमला नगर में थे ग्यारा बज़े तक सेवाई चलती थी बारा बज़े सोचते थे उटते थे दो और धाई के बीच वापस literature लिखना है मनोरदादी लिखती है मुझे भी लिखना हूँ, मुझे भी दो बज़े उठने की आदत पड़ गई क्यों? क्योंकि मुझे भी वो जो हिंदी में लिखते थे उसको सिंदी में या और इसमें ट्रांसलेट करना पड़ता था और छे बज़े पोस्ट जाती थी वहाँ से तो छे बज़े से पहले वो काम पूरा करना है तो दो बज़े उठना और छे बज़े के अंदर पूरा करना और जो लिखने वाला व्यक्ती है उसको तो और ज़्यादा मेहनत लिखने का काम बड़ा काम है कितना चिंतन, कितना अध्यन चाहिए कितनी तपस्या चाहिए और किसी धर्म का लिट्रेचर नहीं लिखा जा रहा था अज़ारों वर्षों के बाद परमात्मा धर्ती पर आया और उसने जो ज्यान दिया उसका ज्यान लिखा जा रहा था थिंक दूसरा कैसे चालू करू किसी को गाड़ी सीखनी है केवल यह सोचने से नहीं होगा कि मैं गाड़ी चला रहा हूँ मैं देख रहा हूँ मैं गाड़ी चला रहा हूँ काम करना पड़ेगा ग्रासडूट लेवल पर उतर कर योजना बनानी पड़ेगी कैसे मैं सीखू, किसी को type सीखना है typing, किसी को computer सीखना है, कुछ भी सीखना है उसके लिए महनत practical plan यहाँ बैठे है, इस भटी में आए है अभी यहाँ से अगले 6 मास की planning बना कर जाना है next, 6 मान की planning कौन सी planning, अमरितवेले की planning मुरली चिंतन की planning ब्रहमचरे की planning, संबंदों की planning सेवाओं की planning, सेंटर की planning जॉब की planning, ट्रेवल की planning, सब चीजों की planning जिस जिस में हम अस्थिर है उस हर चीज की planning तो पहला, think दूसरा, analyze तीसरा, start doing करना और कब करना? अभी, शुभश्य शीक्रम शीक्रा अभी के अभी, urgent urgent काम है यह, इससे ज़्यादा urgent और कुछ भी नहीं है बाकि सब एक तरफ कर दो बहुत time waste कर लिया किसी ने एक किताब लिखी है जिसमें उसने लिखा है गरीबों की साथ ऐसी आदते जो उन्हें अमीर नहीं बनने देती गरीबों की ऐसी साथ आदते जो उन्हें अमीर नहीं बनने देती money, पैसो के हिसाब से और पहली आदत है sports खेलना बहुत अच्छी बात है देखते रहना, time waste जो खेल रहे हैं उनको पैसे मिल रहे है तुमको क्या मिल रहे है excitement cricket देखते देखते शरीट छोड़ते होगे अंतमती सोगती दूसरा उसने बताया है TV News, Serial Movie यह सब में है अम यह लोग time waste नहीं करते पैसे कमाए है मेहनत है पैसे कमाने में पर गरीब यक्ती सोचता है इनके भाग्ये में ही पैसे है उनकी मेहनत नहीं देखते तो यह जो आदत है time waste है इस भट्टी से यह पक्का करके जाना है कि जो भी net YouTube यह सारा जो है digital इसमें केवल एक परपस के साथ एंट्री करनी है और जैसे काम पूरा हुआ वापस आ जाना है go online only with a purpose बिना लक्ष के net पर जाना ही नहीं नहीं तो क्या हो जाएगा क्या हो जाएगा डिजिटल दुनिया की नगरी की अग्यात गलियों में बटक जाएगे stop यह तो काम करके जा सकते हैं यहां से महान भूमी पर आए जहां ब्रह्मान ने तपस्या की प्रकंपन है धर्ती मर स्रेश्ट वाइब्रेशन से magnetic field है यहां पर एक परन्तु कोई आए यहां पर और उपर उपर से देख कर चला जाए उसको अनुभाव नहीं होगा तिर्थस्तानों पर लोग जाते हैं अनुभाव नहीं को होता है जो थोड़ा समय वहां रहते है एकांत में बैठ जाओ शांतिस्तम पर spend hours तो वो feel आएगी वहां से गये परिक्रमा की निकले वहां से history hall तुम ज्यान के सागरो प्रेम के सागरो आनंद के सागरो बाबा के कमरे में गये इधर से किरने ली और उदर भेकी और फिर बाबा की कुटिया में गये बाबा गुटना ठीक कर दो और पती को भी ठीक कर दो और बच्ची को ज्यान में ला दो और जो मेरी पार्टनर है उसकी ट्रांसफर जल्दी से जल्दी कर दो काम पूरा हुए चारधा मुदर पूरे हुए मुरली मीठे बच्चे प्रश्ण उत्तर गीत डाइरी बंद बाजु में और फिर नींद भेंकर नींद महा भेंकर नींद और फिर एकदम मीठे मीठे फिर से जागरन और फिर से डाइरी और फिर धारना के लिए मुख्यसार एक, दो परदान, स्लोगन डाइरी बंद बाई, कल मिलेंगे सीडिया, चपल पहनते पहनते महावाख्य गया, सीडिया उतरते उतरते प्रश्न उत्तर गया घर पहुचते पहुचते धारना के लिए सार गया नाष्टा बनाते बनाते वरदान गया नाष्टा खाते खाते स्लोगन गया, शाम होते होत पूरी मुरली गयी और शाम को पूछता है कोई मुरली कैसे थी बहुत अच्छी थी Too good क्या थी? वो मत पूछो वस अगर ये दिन चर्या है तो उन्नती नहीं होगी क्रांती चाहिए क्रांती चेंज, ट्रांस्फॉर्मेशन शॉक चाहिए दस लोग आकर हमारी तारीफ करते है कोई फाइदा? कोई परिवर्तन? कोई कहते तुम बहुत अच्छी योगी हो योगी हो, तपस भी हो चिंतन तुमारा बहुत अच्छा है क्लास? वा, वा, वा कोई उन्नती? नहीं, और कोई आकर कह दे, तुम जो बोलते हो पर करते तो कुछ और ही हो योगी तो लगते ही नहीं किसी भी एंगल से अब क्या होता है? दुख अंतर मुकता स्वत अपने आप तब परिवर्तन आता है तो परिवर्तन के लिए क्या चाहिए? शौक चाहिए थिंक सोचो किस में परिवर्तन लाना है अनलाइज, कैसे लाओ, विधी क्या हो सकती है तीसरा स्टाट और चवथा कम्प्लीट, उसको कम्प्लीट करना जो संकल्प ले लिया अब रुकना ही नहीं, जब तक वो कम्प्लीट न हो जाए, सोच लिया है कि मुझे यह सीखना है for example, भाषा सीखो वो सीख लेंगे क्योंकि जब तक भाषा नहीं सीखी जाएगी उस भाषा का जो लिटरेचर है उसको उतनी गहराई से नहीं समझी जाएगी मुरली हिंदी में पढ़ना और फिर मुरली ट्रांसलेटिड उसको क्या कहेंगे एक है तवातु माउत और दूसरा रखी हुई रोटी एक भाषा से जब दूसरी भाषा में चीज ट्रांसलेट की जाती है तो वो ऐसे है जैसे एक इत्र की बॉटल है उसको उस इत्र की बॉटल से दूसरी बॉटल में डालना है आधा उड़ गया तो जो मज़ा भगवान की भाषा में उसी भाषा में उसको समझना है तो ये भी एक संकल्ब करके जाना है विदिन नेक्स सिक्स मंस मास्टर लैंग्वेज चाए इंग्लिश चाए हिंदी कोई भी जो आप चाहते है कि मुझे आनी चाहिए जिससे सिवाय हो सकती है बाष्किया इसलिह हिंदी नहीं जानते है और साउत वाले अभी साउत में रह रह है हिंदी साइडर परन्तू अभी तक नहीं सीखे है भारत से लोग विदेश चले जाते हैं दस साल से रह रह परन्तू क्या करते हैं वहापर उसी गुरुप को धूंड लेते हैं गुजराती गुजरातियों को धूंड लेते हैं अब इंगलिश के जंचटी खतम अब इनी से काम चलाओ क्यों? सीखो नए ट्रैक क्रियेट होते हैं ब्रेन पर काम देना है comfort zone से बाहर निकलना है क्योंकि सीखने के बाद सेवाओ का क्षेतर अपने आप बढ़ जाता है अपने आप तो learn new things तो ये चार भाचे think, analyze, तीसरा, start and complete और आज का काम आज ही करना है उसको कल पर नहीं टालना है उसके लिए ऐसी साथ बाते हम देखेंगे सबसे पहला गाम मुझे अभी के अभी चालू करना है ये संकल्ब और दिड़ संकल्ब करकर जाना है लोग तिरतस्तान पर जाते हैं क्या संकल्ब, वहां जाकर संकल्ब करते और संसार में सबसे बड़ा तिरतस्तान कौन सा है मदवन तो यहां आए है, तो यहां आकर क्या करके जाना है, एक powerful thought create करके जाना है क्यों संबंदों में कड़वाहट है अब मुझे ये जो कड़वाहट है इसको ठीक करना ही है husband, wife, युगलों में दोनों ग्यान में परंतु द्वंद है दो आत्मा है, दोनों ग्यानी है पर दोनों में द्वंद है, क्यों है उस गाठ को खोलना है वहां तक पहुँचना है और जैसे हर भटी में हम कहते हैं, कि आपका ये जो भटी है ये एक तैयारी मात्र है रियल भटी कब चालू होगी यहां से घर पर पहुचने के बाद कब पहुच रहे? कब पहुच रहे? घर पर कब पहुच रहे? 9 तारीक को ठीक है? तो रियल भटी चालू होगी 10 तारीक से ये सारवजनिक है, वो व्यक्तिकत होगी ये प्रत्यक्ष है, वो गुप्त होगी यहां पर स्पीकर्स अलग-अलग है, वहां तुम खुद ही स्पीकर होगी टॉपिक यहां अलग-अलग है, वहां एक यहां अलग-अलग और वो कौन सा टॉपिक होगा? खुद डिसाइड करना है या फिर अमृत्वेले बाबा से लेना है वो टॉपिक और वो टॉपिक दिया जाएगा टाइम है सुबद दो से पाच के बीच इस बीच सोना नहीं है उदर बहुत सो लिया जल्दी सो जाओ जैसे सब हो जाता है सो जाओ मोबाइल स्विच्ट आफ ना कुछ पढ़ना ना कुछ करना बाबा की कंड़े में good night कंड़े में गए, सोजो ताकि देड़ दो बजे के बीच आख खुल जाए मदवन के उस दो बजे के सणनाटे में तपस्या होती है गहन सणनाटा प्शू ऐसा जो आवाज होता है उस में तपस्या की जाती है कोई जहाँ नहीं है वहाँ पर उस मौन में और उस एकांत में और उस पिंड्रॉप साइलेंस में निस्तब्दता में एक नया रियलाइजेशन होगा जा मन एकदम शांत है वहाँ वो टॉपिक अवतरित होगा कि यहाँ से जाने के बाद क्या करना है अभी रियल भट्टी चालू होगी कौन सी तारिक से दस तारिक से कितने दिन की 21 दिन उसकी तैयारी अभी यहाँ से करनी है 21 डेज की भट्टी की तैयारी और वो 21 डेज गिन गिन के एक एक दिन का चार्ट रखना है रात को सोने से पहले रहा, एकांत कितना रहा, ब्रह्मचर्य कितना अखंड रहा, किसी को शरीर तो नहीं तेखा, या किसी के शरीर ने आकरशित तो नहीं किया, या किसी से द्वन्दत नहीं हो गया, जो कुछ हुआ वो लिखो उसमें, संकल भी कर की जाना है जिसने संकल भी कर लिया मुझे दो बजे से एक मिनिट आगे उठा नहीं नहीं दो बजे मतलब दो बजे कोई नहीं रोक सकता उसको हमारे रोकने वाले हमारे अंदर बैठे हुए है सारे शत्रु इदर है सारे रावन इदर है बाहर के रावन तो कुछ भी नहीं है अभी करना है पहला काम, दूसरा वायू मंदल को बदल देना यहां से कल सुबह अमरित वेला जहां आप रहते हैं, वो घर, वो सेवा के इनर वो आफिस, उसको आखों से विजुलाइज करना है, देखना है कहां क्या चेंजिस करने बाबा का कमरा है या नहीं है, है नहीं है तो कैसे बनाओ, कहां ट्रंसलाइट हो कहां ना हो, कहां बैठू और कैसे बैठू, उस थान को परिवर्तन करना है, थोड़ी चीजों को ना दो कमरे को, चेंज कर्टन्स, चेंज वाल, सब कुछ बदलो उसको, क्योंकि हमें नया करना है, जैसे किसी को कोई किताब लिखनी है, तो क्या करता है वो, पहले एक विजुलाइज करता है, मुझे एक टेबल चाहिए, मुझे एक खुरसी चाहिए, मुझे एक पैन चाहिए, अच्छा पैन चाहिए, डाइरी चाहिए, पेपर्स चाहिए, सारी तैयारी चाहिए, तब जाके चालू करता है कोई पैंटर है, उसको एक तुलिका चाहिए उसको पैंट्स चाहिए पुर्व तैयारी जाड़ है उससे दूर. Make changes. The second point, change environment. Office है, सारी चीज़े दर दर बिखरी पड़ी है, कुछ दिखती नहीं ताइम पर, उसको बदलो थोड़ा से. Kitchen, उसमें क्या changes कर सकते हैं? Amritvela, देखो उस kitchen को. एक एक बरतन को सकाष दो. घर की एक एक दिवार को सकाष दो. रोज जिस रास्ते से जाते हैं, उस रास्ते को, उस ट्राफिक को सकाष. Changes. तो दूसरी बात, change environment. तीसरा, अगर ये मैं कर लूँ, तो फाइदा क्या क्या है? उस पर चिंतन करो. अगर हिंदी सीखनी है किसी को, तो लक्षर को हिंदी में ही बात करेंगे, और बाबा से केबल हिंदी में बात करेंगे. उसी बात, उसी में commentary. कब तक शिवबाबा आती है, और क्यों शिवबाबा जाती है, बोलते रहेंगे. ब्रह्मा नहीं बोलती है, शिवबाबा बोलती है. कुछ भी हो सकता है वो, टास्क. तो तीसरा काम, क्या करना है? उसके फाइदे क्या क्या है? अगर मैं ये सीख लूँ, तो क्या क्या हो जाएगा? अगर मेरा भोजन परिवर्तन हो जाएगा? तो क्या क्या? अगर मैं हेल्दी हो जाओं, कभी ना सिर दर्द, ना कभी पेट दर्द, बिस्तर पे लेटे और तुरंट नीद, लोगों को नीदी नहीं आती है, रात भर, जो रूफ होता है, उसका एक्स्प्लोर करते हैं, कहां रिपेर की जरुबत है, ताइम बहुत है, क्यों ऐसा होता है? कुछ तो गड़बड कर रहे हैं, और हर बार जैसे हम कहते हैं, तीन नियम है, सरकार के नियम, तोड़ा तो क्या होता है? तुरंट फाइन, ट्राफिक रूल तोड़ो, क्या होता है? फाइन, इसलिए कुछ दड़ लगता है तोड़ने से, दोसरे इश्वरिय नियम, परमात्मा के नियम, थोड़े तोड़े तोड़ देते हैं बीच में, क्यूंकि तुरंट दड़न नहीं मिलता है, गवर्मनेंट के रूल में, तुरंट पनिश्मेंट है, इश्वरिय नियम में तुरंट पनिश्मेंट, आज अम्रीट वेला नहीं किया, तो कोई दंड देने एक तुखड़ा तो है नहीं तीसरे है प्रकृति के नियम और वो तो दंड बहुत आराम से मिलता है कई-कई सालों बाद Nature's First Law और प्रकृति का एक ही नियम है जो प्रकृति ने दिया है उसको वैसे ही स्विकार करना जिसने इस नियम को तोड़ा चाहे वो किसी भी संस्था का किसी भी धर्म का कोई भी अध्यात्मवादी हो धार्मिक व्यक्ति हो, साइंटिस्ट हो कोई भी हो, उसको बिवारी खेरेगी जो है, जैसा है उसको उसी रिती से स्विकार करना जो इस नियम को तोड़ेगा वो बिमार पड़ेगा जो कुछ आग में डाला वो बैया तुरत नहीं आएगी बिमारी लंबे समय के बाद आएगी इसलिए दीरे दीरे 50%, 60%, 70%, 80%, 90% तक क्योंकि धाई अजार साल की हदत है एक दिन में नहीं जाएगी परन्तु जितना हो सके उसको परिवर्टन करते जाना है तो क्या देखना है? फाइदे क्या है? चौथा वो कार्यक करने से पहले अपने आपको रिचार्ज करना है कैसे? जैसे सेवाओं में जा रहे है योग करो, बाबा से कनेक्ट हो जाओ, फिर जाओ कोई कोर्स करने आने वाला है तुरंत किरने लो, उसको किरने दो और फिर कोर्स कराओ कोर्स शाम को करने आने वाला शाम को है आधा कोर्स उसका सुभई अम्रितवेला, सुक्षमवतन में कराओ कि तुम एक शानत आतमा हो वो सब पूछना अपने आप बंद हो जाएगा गंगे दादी अपना अनुभव सुनाती है कि एक भाई आते थे गुपता जी वो बहुत इंटेलिजन थे और बहुत प्रश्न पूछते थे और एक बार उन्होंने ऐसा प्रश्न पूछा यह तुम कहते हो पाँच हजार साल का चक्र और वो भी रिपीट होता है मैं नहीं मानता I don't accept दादी ने कहा बाबा तुमको टच करेगा बैठ जाओ और वो बहुत शास्त्रवादी थे सारे शास्त्र उनके कंट थे वो बैठे तो अच्छानक महाभारत का एक सीन उनके सामने आ गया और वो सीन था भीश्म पिता मा का भीश्म पिता मा ने कहा था मेरे शरीर को वहीं दफनाना जहां आज तक किसी और को दफनाया नहीं है मैं जब मर जाओंगा तो मेरे शरीर को वहां क्रिमेट करना जहां किसी को भी क्रिमेट नहीं किया गया रत पर उसका शरीर है मर चुका है dead body तीर सब निकाल दिये मर चुका है और वो पालखी ले जा रहे यहां जमीन कहती है नहीं नहीं यहां तुम पहले आये हो यहां कोई आया है और आगे यहां पर जमीन कहती है नहीं नहीं not this यह तो अलरड़ी यहां तुम आये हो यहां कोई और आया है यहां तुम ही आये हो शायद किसी जनम में और यह सुनते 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 यह जो सीन आता है तुरंत उसको दिश्वास हो जाता है कि यह सब रिपीट हो रहा है और निश्चे हो जाता है इस सीन के कारण तो आदा काम सुक्ष में बतन में तो अच्छा हो था रिचार्ज अपने आपको कोई भी काम करने से पहले तुरंत नहीं चालू कर देना है क्या करना है लोग युद्ध में जाने से पहले युद्ध के शस्त्रों जो होते उसकी पूजा करते उनकी पूजा करने क्या ज़रत है भावना तलवार की पूजा की जाती है भारत में क्यों भावना इसलिए कहा एक सकाश जो है वो है जहां पर प्रोग्राम करना है उस मंगलकारियले को उस मंडप को उस भूमी को उस थान को सुबह सुबह क्या करना है सकाश देनी है शाम को कहीं प्रोग्राम होने वाला है पब्लिक या भटी होने वाली है कहीं दूर किसी स्थान पर पर जहां कली शादी हुई थी, शादी के vibration से, सकाश से aura cleansing, शक्ति create करो मैं हाथों में, और दर्वाजे पर लगाओ, purity की कीरने, this is the method, ऐसे, energy ball create करना है, अब ये energy ball में, कीरने डालो, और उसको गुमाओ, यहां दर्द है, पूरे शरीर में कहीं न कहीं blockage है, शरीर पर भी गुमा सकते हैं, aura cleansing, pranic healing, दर्द है, जरूर कोई, कुछ तो है, इस पैर ने विकर्म तो किये ही होंगे, किसी को लाथ तो बहुत माली होगी, ऐसे ही नहीं दुपता है, सब connected है, फिफ्थ, note down, plan, writing में चाहिए, उसके सिवा नहीं होता है, black and white, मेरा plan है, learning language, मेरा plan है, reading books, यग्य की सारी किताबे पढ़की हो गई, total 1068 अव्यक्तवानिया है, 69 से लेके तो 2070, सारी पढ़के हो गई, हो गई क्या, किसकी होई, शायद ही कोई होगा, सारी अव्यक्तवानिया, और किबल पढ़ना नहीं, अध्यान, रोज एक अव्यक्तवानि पढ़ना, इसका target, ऐसे नए नए टार्गेट, note down, यहां से जाने के बाद, मुझे क्या करना है, यहां आना, व्यर्थ न जाए, इतना दूर से आये है, इतना खर्च करकर आये है, वो केवल मनुरण जन न रहे जाए, जितनी बाद आये हैं, सब को हटा दो, इस मार्ग पर, यदि कोई किताब पढ़ रहे हो, उतने समय के लिए मोबाईल को आफ कर दो, कोई disturbance ना हो, इतनी एकागरता से पढ़ो उसको, ताकि एक बार पढ़ लो, तो क्राप्स हो जाए, बुद्धी को तिक्ष्ण बनाना है, sharp intellect, एक बार सुना, तो छप जाए, उसके लिए क्या करना है, distractions जो है, इसलिए बीच बीच में, ऐसे स्थान पर जाना है, हो सके तो छे मैने में, तीन दिन, मौन और एकांत में, वहीं पर जहाँ आप हो, और साल में हो सके तो एक बार, long retreat, 10 days silent retreat, साल में एक बार, 10 days silent retreat, विदेशों में भाई बेने की भटी होती है, उस भटीों में कोई classes नहीं होती है, चुप चाप, silence, कौन किसको class करा है, सब को सब पता है, के वल मौन, 7, divide, कोई भी काम, तुकडे तुकडे में बाढ़ दो, divide करो उसको, एक धक से सब नहीं होता है, अपने आपको time दो, पहले तीन दिन ये करूँगा, फिर तीन दिन ये करूँगा, या एक ही दिन को divide करो, time boxing, time buffering, और लास्ट एक और add कर सकते है, deadline set करनी है, ये काम मुझे कितने दिन में करना है, तीन दिन में पुरा करना है, तो ये urgency आती है, अगर कह दिया, किसी को अच्छा ठीक है, तुमको ये सीखना है, कितना दिन में, कोई limit नहीं है, कभी ने सीखेंगे, सीखता कभी वेक्ती, deadline set कर दो, जैसे, उस दिन भी हमने एक उधारन अपना ही बताया था, एक बार दादी जान की से मिलने जाना था, कुछ हो गया था, ऐसे ही जो routine health visit, तो हमने सुबह एक संकल्प कर लिया, कि बाबा ने दादी के लिए, जो कुछ भी कहा है, वो मुझे जाने से पहले पढ़ कर जाना है, और वो किताब जो थी, छोटी सी एक किताब थी, राजु भाई की लिखी हुई, करें जाना है, फटाफट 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 एक reading, सेकंड इडिंग, थर्ड इडिंग, फूर्द इडिंग, यहां से नीचे जा रहे तो भी पीचबिच में देख रहे थे, और रिवाइस कर रहे थे, क्या कहां, क्या कहां, क्या कहां, डेड्लाइन सेट कर दी कि यह हो जाना चाहिए, आज दादी से मिलने से पहले, क्योंकि मैं जिसको मिलने जा रहा हूँ, उसको भगवान ने उसके लिए क्या कहा है, वो मुझे पता चाहिए, सेट डेड्लाइन्स, तो ही व्यक्ति सीखता है, इसलिए आपको काम दिया है 21 days का, किस topic पर काम करेंगे, किसी को गुस्सा आता है, तो गुस्से पर काम करो, किसी को रोने, रोता कौन को ने, माताओं में से, कितने रोते हैं, जो एक मास में रोया ही नहीं, माताओं में, हाथ खड़ा करेंगे जराएं, बाकि सब रोये, यह समझ नहीं आया है, हमने क्या कहा, रोना प्रूफ, कल की बर्दान था ना कली, feeling, feeling पर काम करना है, अच्छा लडो दूस्तिति पर काम करना, अपना topic खुद डिसाइड करना है, और तीन दिन है, बाचे, close, भक्तों की लाइन चालू, और उस से भी ज्यादा टाइम, दो और साड़े तीन, साड़े तीन बाचे, ब्रामणों की लाइन चालू, उसके पहले, टू, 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 थ्री, थर्टी, यह समय है तपस्या का, सोने का नहीं, हे नीन को जीतने वाले योगियो हे नितरा जीत आत्माओ परंतु जब परदस्ती नहीं करना है दीरे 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 और यहाँ पर तो जल्दी सोजाओ without any distractions mobile switched off किसी से कोई बात नहीं करना है जैसे class पूरा हुआ भोजन पूरा हो जाओ और जितना हो सके रात्री भोजन हलका हलका करते जाओ और जितना जल्दी हो सके कर दो उसको यहाँ से जाने के बाद भी यह भी एक पुर्शार्त है जितना लेट भोजन उतनी नीन नहीं खुलेगी जैन धर्म में सुर्यास्त के बाद कुछ नहीं खाते है उधर सूर्य डूप गया इधर मुक बंध लॉक फिर अपने आप अमरित्विला जा गया नीन खुलेगी पेट भरके यहां तो कगर खौँगे और फिर कहते हमारा अमरित्विला नहीं होता है और नीन आती है अपनी भोजन की आदतों को चेंज करना है एक दिन में नहीं होगा लंबी आत्रा है धीरे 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 जो इतना हेवी खा रहे है उसको पहले हलका करते जो जितना लेट खा रहे है उसको पहले पहले करते जो 8, 7, 6 और पहले जितना solid है उसको change करो liquid में convert करो और फिर देखो क्या होता है शरीर में उर्जा ही उर्जा और जितना अनाज कम होगा उतनी सुस्ती कम होगी तीनो बार ही अनाज खाना अर्थाथ शरीर पर अत्याचार करना है सुबह भी अनाज, दुपर में भी अनाज, शाम को भी अनाज तीन तीन भार अनाज अनाज अर्थाथ, दाल, रोटी और चावल, इसे अनाज कहा जाता है liquids, fruits vegetables, salads अंकुरित, change करते जाओ, जैसे भोजन change होगा जो शक्ति खाने में, पचाने में और फेकने में जा रही है वो अपने आप उपर दोड़ने लगेगी और चिंतन में लगेगी स्मरण शक्ति तिक्ष्न होगी तो सभी साथ बाते बताई, कौन-कौन सी? पहला अभी करना है दूसरा, वायू मंदल को change करना है वातावरन को, या वायू मंदल create करना है, तीसरा फाइदे क्या है, वो जो मैं सीखूंगा चाओ था recharge करना है अपने आपको कोई भी काम करने से पहले, योग में recharge करो, या music से recharge करो या योग निद्रा से recharge करो, प्रकृति में जाओ, spend time, एक घंटा दो घंटा, garden में जाके बैटो, छट पर जाकर बैटो, recharge करो, अगला five, लिखो note down, plan black and white में plan होना चाहिए अगला distractions, जितने disturbance से अटा हो उसको और last, divide और एक जो extra बताया, deadline set कर दो शुभष्य, शीग्रम असुभष्य काल हर्णम, काल का कोई भरोसा नहीं है और जो समय अभी है, वो फिर नहीं आएगा जो facilities, जो साधन अभी उपलब्द है, वो फिर नहीं रहेंगे यह शरीर भी कहा रहेगा शरीर बुड़ा होते जा रहा है हर दिन happy birthday, happy birthday अर्थात, काल के मुख में happy birthday, फिर अंदर, happy birthday happy birthday, happy birthday death day की तरफ जा रहे हर happy birthday के साथ तो सभी स्थिर होके बैठेंगे diary, pen, pencil, सब हटा दो जो पीछे बैठेंगे, नीचे आकर बैठ सकते हैं तो नीचे बैठेंगे, जो नीचे आराम से बैठ सकते हैं तो अगले 20 minutes next 20 minutes जरा भी हिलना नहीं है बुद्ध कैसे बैठें, महावीर कैसे बैठें, ब्रम्हा कैसे बैठा है बिलकुल अचल कुछ भी नहीं हिलेगा आँखों को भी स्थिर कर दो एक पॉइंट पर ना हाथ ही लेगा, ना उंगली ही लेगी पैर नहीं हिलेगा जो जहां रख दिया, बस रख दिया कमर सीदी पोश्चर स्थिर संपूर्न शरीर शानत और शिथील पुरे शरीर में जो तनाव है साक्षी होकर एक बार उस तनाव को देखना है कुछ समय के लिए सभी आँखे बंद कर देंगे अपने संपूर्न शरीर का निरिक्षन करना है चेहरे पर जो तनाव है रिलाक्स गरदन राइट शोल्डर दाया कंधा संपूर्न दाया हाथ देला छोड़ दो मन को गुमाएंगे दाया हाथ में बाया हाथ रिलाक्स उंग्लियों को रिलाक्स चाती पेट पीट का भाग कमर सारा शरीर योग नित्रा की अवस्था में जा रहा है दाया पैर दाया गुटना दाया ठकना दाय एड़ी दाय पैर की उंग्लियों संपूर्न दाया पैर शिते बाया पैर उपर से नीचे तक शिते संपूर्न शरीर पूर्न विश्राम की अवस्था में फिर से एक बार सिर के सिरे से पाव तक संपूर्न शरीर का निरिक्षिन चेहरा गर्दन एक साथ दोनों कंधे दोनों हाँ छाती पेट रिलाक्स दोनों पैर एक साथ दोनों खुटने मन भी शान्त देह के भव्य भाल पर विराच मार मैं जैतन ने जूरती हूँ अनुभाओ यह शरीर अलग है मैं अलग हूँ मस्तक मनी को देखना है चमकता हुआ से धारा मन की आँखों से मैं आत्म इस शरीर से बाहर उड़कर जा रही है संसार से परे अकाज से परे सभी तत्वों से पार अंतरिक्ष से भी परे सुक्ष मवतन अव्यक्ष तबाब दादा सम्मुक है सभी आखे खोल कर बाबा से दृष्टी लेंगे बाबा के ने नो से अनन्त शक्तियों के धाराए मुझा तुमा पर बढ़ रही बाब दादा के मस्तक से पवित्रता की किरने मुझ पर बाबा परमात मुप्रेम का नुभाव परमात मुप्रेम का नुभाव मैं जो हूँ जैसा भी हूँ तुम्हारा हूँ सुम्पून समर्पन भाव में स्थित् सुमक्र समर्पन कम्प्लीट सरेंडर बाबा जो यथार्थ है जो स्रेष्ट है जो योग किया है उस पर चलने के शक्ति मारगा तू ही बता तन मन तन बुद्धी संसकार समन्द सब कुछ तुम्हारा मेरा अस्तित्वत तुम में समर्पन बाब दादा का वर्दानी हस्त तस्सिर पर है विजई बाबा निर्विक्न बाबा सफलता मूर्थ बाबा यहां से जाने के बाद जो व्यक्तिगत भटी चालू होने वाली है मेरी एकिस दिन की उसके लिए बाबा सफलता का वर्दान दे रहे सफलता मूर्थ बाबा सफलता मूर्ण आवे लॉल्स सफलता मूर्थ स्फलता मूर्थ रऒ़ लुट लुट से ज note लुट मूर्च अपने जीवन के सारे द्रिश्च, सारी घटनाए, एक विशाल स्क्रीन पर मैं देख रहा हूँ बच्पन, ग्यान में कैसे आये, ग्यान का जीवन, मदुबन की पहली आत्रा, इश्वरी अनुभाव, जीवन में आये हुए विग्न, भिमारिया, कड़वाहट, विकारों से हार, तो दूसरी और, सेवाओं की सफलता, प्रभू प्रेम, सब कुछ, इसाब किताब, अभी बहुत धीरे से, बिनावास की, संपूर नमावन में, सभी अपने अपने स्थान पर खड़े हो जाएंगे, बिनावास की, दृष्टी एक बाब दादा पर टिकी हुई, स्थिर, अपलक, दृष्टी, बाब दादा के नैनों से, शक्तियों की किरने मुझ पर आ रही है, एक पल के लिए नजर को नहीं अटाना, भाई भाईयों की तरफ, बहने बहनों की तरफ, अपने दोनों हाथों से, अपने बाज़ों में जो दो लोग हैं, उनके हाथ पकड़ेंगे इस तरह से, हमारी तरफ देखते हुए, हमारी तरफ देखते हुए, आखे बंदे, आखे बंद, हाथ डिले, मैं परम पवित्रा आत्मा हूँ, मेरे अंग अंग में पवित्रता है, रोम रोम में पवित्रता, मेरे दोनो हाथो से पवित्र किरने इन दो आत्माओ को जा रही है, इन दो आत्माओ की पवित्र किरने मुझ में आ रही है, संपूर्ण शरीर में पवित्रता की करंड, सारे देह में ब्रह्मचर्यस बंदित हो रहा है, रख रख में प्यूरिटी, परम धाम से पवित्रता के सागर श्युबाबा की पवित्र किरने मुझ पर, सारहाल पवित्रत तरंगो से आपूरित, मैं शिव की अर्धाम गिनी हूँ, मैं शिव की शप्ती हूँ, मैं मेशासुर वर्दिनी, महा, तुर्गाओं, कालियों, सरस्वतियों, भक्त मंदिरों में जिसको पुकार रहे, हे जगनमाता, हे जगदंबा, वो शिव की शिवाम मैं हूँ, पुरे शरीर में प्यूरिडी की करंट, मन में छिपे हुए विकारों के गाओ घर, पवित्रता की इस बाड में बहे जा रहे, आशरीरी बने, मन, विकारों की उत्ते जनाए समाप्त, मन शांत, जेतना शुद्ध, बाबा, सभी मौन में फिर से नीचे बैठ जाएंगे, हाथ छोब दे, द्रिष्टी अपलक, एक रस, शुभश्य शीग्रम, परिवर्दन के संकल्प का, और परमात्म द्रिष्टी का मिलन, द्रिष्टी सदद लेते रहेंगे, हम शार्दे, करुमि को ले workers कि अज़नय शीघ, करुमि काम लिच्टी का चल्प आएंगे लिवर्ड़र्य ले बैंगे, राफख देख आएंगे, कवा पार्दे, प्लुमि कि अज़ना है! दुनिया में कहते हैं नेक काम में देरी क्यों अर्था थी कोई काम नेक है शुब है तो बहुत शिग्रते शिग्रते